माफिया Ateeq Ahmad को 17 साल पुराने मामले में उम्र कैद की सजा सुनाई जा चुकी है। हालांकि उसके भाई को इस मामले में बरी कर दिया गया है, जिसके बाद अशरफ को फिर से बरेली जेल भेजा गया है। जब अतीक और अशरफ को कोर्ट में पेश किया गया था तो उस वक्त वहां कड़ी सुरक्षा के इंतजाम किए गए थे। इस दौरान Ateeq Ahmad के खिलाफ जमकर नारेबाजी तक हुई थी। इस सब के बीच अतीक और अशरफ के बीच कुछ देर ही सही मगर बातचीत का दौर जरूर चला था। इस बातचीत के दौरान अशरफ ने अपने भाई Ateeq Ahmad से उन हालातों का जिक्र भी किया जो उनके साथ चल रहे थे। वहां मौजूद लोगों ने भी अशरफ की हालत देखी जो कुछ खासा अच्छी नहीं थी, लेकिन अशरफ ने इशारों ही इशारों में अपने भाई को भरोसा दिलाया कि चिंता ना करो, अभी मैं हूं, मैं संभाल लूंगा। दोनों भाइयों के बीच हो रही आंखों के इस संवाद को पूरे कोर्ट रूम ने जरूर देखा। वहीं कोर्ट से निकलते समय अशरफ ने वकील सौलत हनीफ और दिनेश पासी को भरोसा दिया और कहा कि घर के खर्च की चिंता करने की जरूरत नहीं है। अतीक और अशरफ मंगलवार को प्रयागराज की कोर्ट में पेश हुए थे। इनकी पेशी राजूपाल हत्याकांड में मुख्य गवाह उमेश पाल के अपहरण वाले मामले में हुई थी। इसके लिए अतीक को साबरमती जेल से लाया गया था तो अशरफ बरेली जेल से आया था। साल 2007 में हुई इस वारदात में कोर्ट ने अतीक समेत 3 दोषियों को उम्र कैद की सजा सुनाई है। इनमें अतीक का वकील सौलत हनीफ और शागिर्द दिनेश पासी भी शामिल है। हालांकि जब अशरफ से बात पूछी गई कि कोर्ट में उसकी और अतीक की क्या बात हुई तो उसका दो टुक जवाब था कि यह उन दोनों भाइयों के बीच की बात है।
अच्छा, Ateeq Ahmad से आपकी मुलाकात हुई?
Ateeq Ahmad से मुलाकात हुई या जेल में बात हुई?
अतीक बात हुई कुछ?
हाँ, कोर्ट में। हाँ, क्या बोला Ateeq Ahmad ने?
क्या कुछ बात हुई? बात हुई?
क्या बोला आपके बड़े भाई ने?
अच्छा, ये बताइए।
हालांकि माफिया Ateeq Ahmad को वापस साबरमती जेल भेज दिया गया है और उसे उम्र कैद की सजा सुनाई गई है, मगर दोनों भाइयों के बीच हुई इस बातचीत ने नए सवालों को जन्म जरूर दे दिया है।